क्या आप एक Financial Brokers, NIC, हैं और आप Australia में काम करने, रहने या स्टडी करने के एचुक हैं? अगर हाँ, तो ये वीडियो आपके लिए हैं। इस वीडियो में, हम आपको आउस्ट्रेलिया में Financial Brokers, NIC के Career Scope और Profile से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियों के बारे में बताने जा रहे हैं। इस वीडियो को इंग्लिश में देखने के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, आपके अपने अंतर राष्ट्रिया Immigration Information Channel A to Z Immigration Updates में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आस्ट्रेलिया में Professionals के लिए Skills और Career Scope पर हमारी वीडियो सीरीज में हम एक नए वीडियो के साथ फिर से हाजिर हैं। इस वीडियो में हम Financial Brokers, NIC से एक Australia Employer की Job Profile से संबंधित अपेक्षाओं के बारे में जानेंगे। हम Financial Brokers, NIC के लिए उप्योक्तोन इंडस्ट्री सेक्टर्स को देखेंगे। यहां Financial Brokers, NIC को नौकरी के लिए आसान तथा अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते हैं। हम Financial Brokers, NIC के प्रोफाइल पर आस्ट्रेलिया में काम करने के लिए न्यून्तम एज्यूकेशन और एक्स्पिरियन्स की जरूरतों को भी देखेंगे। हम यह भी देखेंगे कि आपके प्रोफाइल के लिए स्किल लेवल, लाइसंस और रेजिस्ट्रेशन की क्या जरूरते हैं। हम Financial Brokers, NIC के प्रोफाइल पर काम करने वाले पुरुष तथा महिलाओं की जेंडर रेशियो और मुख्य आई-उ वर्ग पर भी चर्चा करेंगे। Current Job Openings, पिछले 5 सालों का Analysis, Future Expectations और Career Scope भी इस वीडियो में चर्चा का विशय रहेंगे। हम Financial Brokers, NIC के औसतन सापताहिक वाकावर्ज और वेज रेट या तंखवाह की भी चर्चा करेंगे। वीडियो के एंड में, हम आपको अलग-अलग वीजा आप्शिन्स के बारे में बताएंगे जिन में मुख्य हैं, आस्ट्रेलिया में काम करने, पर्मनेंट रेजिदेंसी पाने, और इस प्रोफाल पर आस्ट्रेलिया में पढ़ाई करने के वीजा आप्शिन्स। तो पूरी जानकारी पाने के लिए वीडियो के अंड तक हमारे साथ बने रहे, अब आपका और समय न लेते हुए आईए शुरू करते हैं। इस कोड को ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलिन स्टैंडर्ड क्लासिफिकेशन ओफ उक्यूपेशन या ANZSCO कोड कहा जाता है। यह ANZSCO कोड आपको किसी भी प्रोफेशन में आपकी जिम्मेदारियां तथा जॉप रोल के बारे में जानकारी देता है। उस्ट्रेलिया की राष्ट्रिय स्टैंटिस्टिक्स एजेंसी, उस्ट्रेलियन ब्यूरो अव स्टिस्टिक्स, ABS in Codes के रिचता है। और ABS के द्वारा ही इन Codes को समय समय पर evaluate और revise किया जाता है। तो चलिए अब आपके व्यवसाई के ANZSEO Profile Definition के बारे में जानते हैं। Financial Brokers, NIC, के Profile का ANZSEO Code 222199 है। ABS के Original Content की Authenticity को बरकरार रखने के लिए, Profile Description और कुछ दूसरे तत्यों को। हम यहां इंगलिश भाशा में ही दिखाएंगे तकि उनकी Originality और Integrity बनी रहे। Australia में ऐसे बहुत से Industry Sectors हैं जहां आपके Profile के Candidates के लिए रोजगार के अच्छे अवसर हैं। आए एक बार कुछ ज़रूरी Job Sectors और Industries पर नजर डालते हैं। Financial Brokers, NIC, के Profile पर काम करने वाले ज्यादातर Candidates मुख्य रूप से Financial और Insurance Services, Wholesale Trade और Rental, Hiring और Real Estate Services में कारियरत हैं। Australia में अलग-अलग व्यवसायों में आवश्यक्ता के हिसाब से Employers की शिक्षा से जुड़ी विभिन मांगे हो सकती हैं। और आपका Skill Level Australian Bureau of Statistics के हिसाब से तै होता है। एक Financial Brokers, NIC के Profile पर काम करने के लिए आपके पास AQF Associate Degree, Advanced Diploma या Diploma या बराबर की अन्य योगिता जरूरी है। और Financial Brokers, NIC का Skill Level 2 है। Australia और New Zealand के हिसाब से इस ग्रुप के Job Level में AQF Associate Degree, Advanced Diploma या Diploma और Higher Qualification की जरूरत होती है। इसके इलावा कुछ केसेज में Educational Qualification की जगह पर आपका 3-5 वर्ष का संबंधित Experience भी काम आ सकता है। अन्य कुछ मामलों में आपको Experience के साथ On-Job Training की ज़रूरत भी हो सकती है। अगर आप Australia में Skilled Immigration Visa के लिए Application फाइल करते हैं तो, आपको Migration Skills Assessment की ज़रूरत रहती है। जो आपके Profile के हिसाब से अलग-अलग Assessment Bodies के जरिये की जाती है। हर Assessment Body का अपना अलग Assessment Criteria और Experience की अलग-अलग जरूरते होती है। अगर आप Financial Brokers, NIC के Profile पर Skill Assessment फाइल करना चाहते हैं तो आपको एक वर्ष Experience की जरूरत है। यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि Experience की ये Requirement सिर्फ Skill Assessment के लिए मानने है। परंतु Employees की जॉब के लिए Experience Requirement इस से अलग हो सकती है। आईए अब जानते हैं कि आपके काम में आमूमन किसुम्र के लोगों की ज्यादा हिस्सेदारी है। Australian Bureau of Statistics के latest survey के हिसाब से आपके Profile पर जॉब करने वाले लोगों का Main Age Group 25-34 वर्ष है और औसतन आयू 49 साल है। जैसा कि आप जानते ही हैं कि अलग-अलग व्यवसायों में पूरुशों और महिलाओं की गिंती तथा रेशियो काम के हिसाब से अलग-अलग होती है। तो आईए अब आपके Profile में पूरुश तथा महिलाओं की जेन्डर रेशियो पर नजर डालते हैं। Financial Brokers, NIC में महिलाओं का 26.3 प्रतिशत हिस्सा है। Australia में ज्यादातर Profiles में काम करने का नियत समय एकसा नहीं है और ज्यादातर Skilled Workers, Full-Time या Part-Time बेसिस पर काम करते हैं। Full-Time या Part-Time काम करने पर आपका वेतन हफते या घंटों के हिसाब से तै किया जाता है। अगर हम आपके Profile की बात करें तो, Financial Brokers, NIC के Profile के 90.1 लोग Full-Time काम करते हैं। इस फील्ड में Full-Time काम करने वालों के लिए हफते में एवरेज काम करने का टाइम 42.8 घंटे हैं। जोब ओपनिंग्स की गिंती, Company Turnover और Employment Growth के उपर निर्भर करती है। पिछले 5 सालों तक के Statistics के हिसाब से इस फील्ड में Expected, जोब ओपनिंग्स 10,001 से 25,000 के बीच हैं। Financial Brokers, NIC के Case में यह गिंती और सतन सत्र पर है। ऐसा माना जा रहा है कि आने वाले कुछ वर्षों में यह अंक अच्छी व्रिद्धी दर प्राप्त कर सकता है। Australia में कुछ ऐसे काम है जहां Applicants को अपने Profile से जुड़े Licensing Body से License तथा Registration लेने की ज़रूरत होती है। अगर हम Financial Brokers, NIC के Profile की बात करें तो इस Profile के लिए हमें License तथा Registration की कुछ cases में ज़रूरत हो सकती है। अब हम सबसे महत्वपून Factor Average Weekly Earning को स्टडी करेंगे। अस्ट्रेलिया में सभी व्यवसायों की ओसतन सापताहिक आए 1300 AUD है। ABS के हालिया सवे के मुताबिक Financial Brokers, NIC का ओसतन सापताहिक वेतन Tax Deduction से पहले 1552 AUD है। जिसमें से आपके Salary Slap के अनुसार टैक्स की कटोती करी जाती है। अगर आप किसी भी स्ट्रीम में Permanent Residency के लिए Application File करना चाहते हैं तो प्रोसेस शुरू करने के लिए पहला कदम Migration Skill Assessment है। इसके अलावा कुछ केसे में जैसे Work Permit या अपनी पढ़ाई खत्म करने के बाद Professional Year शुरू करने के लिए आमतोर पर Migration Skill Assessment के Positive Result की जरूरत होती है। आस्ट्रेलिया में विभिन Profile Categories के लिए अलग-अलग Assessment Bodies हैं, Financial Brokers, NIC के लिए Migration Skill Assessment, Vocational Education and Training Assessment Services, VETASCSS के द्वारा की जाती है। अगले सेक्शन में हम आस्ट्रेलिया में जॉब के लिए अपलाई करने और नौकरी पाने के कुछ जरूरी स्टैप्स के बारे में चर्चा करेंगे। हम सबसे ज्यादा मशहूर तथा जाने माने जॉब पोर्टल को भी देखेंगे। यहां आप अपने प्रोफाइल से जुड़े विभिन रोजगारों के लिए मौजूदा आप्शिन्स को देख सकते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आपको अभी तक ये विडियो पसंद आई है, तो आप हमें सब्सक्राइबर टारगेट 50,000 चैलेंज को हासिल करने और जीतने में हमारी मदद करें। क्रिप्या अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वर्ष के आंग तक 50,000 सब्सक्राइबर्स को अचीव करने के हमारे लक्षे को प्राप्त करने में हमारी मदद करें हम आपके सहयोग की सराहना करते हैं और अगर हमें इस विडियो पर 100 लाइक्स मिलेंगे तो हम आपके लिए इस प्रोफाइल के पी आर प्रोसेस और विजा फाइलिंग पर एक डिटेल्ड विडियो बनाएंगे इसके इलावा हमें कमेंट में ये जरूर बताएं कि आप इस सीरीज में नेक्स्ट विडियो किस विशे पर देखना चाहते हैं क्या आप आस्ट्रेलिया में नौकरी के लिए ओनलाइन या ओफलाइन अप्लाइन करना चाहते हैं? अगर आप फिलहाल आस्ट्रेलिया में हैं या फिर इंडिया, पाकिस्तान, नेपाल या किसी अन्य जगह से भी किसी आस्ट्रेलियन जॉब के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो एक प्रोफेशनल के रूप में आपके लिए सबसे कठिन कार्य, जॉब आप्शिन्स धूनना तथा सही तरीके से जॉब के लिए अप्रोच करना होता है एक अच्छी आस्ट्रेलियन जॉब प्राप्ट करने के सफर में कई जरूरी स्टेप्स शामिल होते हैं जैसे कि आस्ट्रेलियन स्टाइल रिज्यूम बनाना, कवर लेटर तैयार करना, उच्छे जॉब पॉटल खोजना, अपने सेक्टर की जॉब्स के लिए ऑनलाइन या ध्यान खीच सकता है और आपको अन्य उमीद्वारों से श्रेष्ट दिखा सकता है, सक्रिय भाशाक की वर्ड्स और कुछ शोटे बदलावों का सही जोर किसी भी आम रिज्यूम को विजेता में बदल सकता है, अगर आप एक प्रफेशनल ऑस्ट्रेलियन स्टाइल रिज्य तैयार करना चाहते हैं, तो आप हमारी एक्सपर्ट रिज्यूम राइटिंग टीम की सेवाएं ले सकते हैं, या हमारी रिज्यूम से संबंधित विडियोज को देख सकते हैं, जिसमें ऑस्ट्रेलियन स्टाइंडर्स के हिसाब से एक परफेक्ट रिज्यूम लिखने की जा बिना किसी फी के लिए आपके लिए सही नौकरी ढून सकता है। इसके इलावा आप हमारी टीम के साथ अपना सीवी भी साजह कर सकते हैं, जिससे आप डिरेक्ट एम्प्लॉयर्स और एम्प्लॉयमेंट एजेंसियों के हमारे वाल्यूबल नेटवर्क को आपके लिए उप प्रेल्ड लिस्ट भी डाउनलोड करें जहां आप अपनी प्रोफाइल के लिए उस्ट्रेलिया में सबसे सूटबल इम्प्लॉयमेंट का अवसर पाने के लिए उनलाइन अप्लाइ कर सकते हैं। अब हम ऑस्ट्रेलिया के पर्मनेंट रेजिदेंसी या वर्क पर्मिट्स पाने के लिए उपलब्द वीजा सब क्लासे के बारे में संक्षेप में जानेगे। ऑस्ट्रेलिया में बहुत से पाथवे प्रोग्राम्स और वीजा सब क्लासे हैं जिनके जरिये एक प्रोफेशनल ऑस्ट्रेलिया में वर्क पर्मिट या पर्मनेंट रेजिदेंसी पाने इन वीजा सबक्लास इसको मुख्य रूप से निमनलिखित काटेगरीज में डिवाइट किया गया है जो है स्किल्ड माइग्रेशन वीजर्स, सबक्लास 189 यो की पर्मानेंट रेजिदेंसी पाने की डाइरेक्ट सबक्लास है स्टेट या रीजिनल नॉमिनेशन वीजर्स, सबक्लास 190 और 491 यो स्टेट नॉमिनेशन के द्वारा पी आर तथा टी आर पाने के रास्ते हैं पर्मानेंट रेजिदेंस, स्किल्ड रीजिनल, वीजर्स, सबक्लास 191 और 887 यो की 491 तथा 489 की कंटिनुवेटी में पी आर पाने के रास्ते हैं इंप्लोय स्पॉंसर्ड वीजर्स, सबक्लास 186, 187, 482 और 457 जिनके द्वारा आप एंप्लोयस से सीधी स्पॉंसर्शिप या नॉमिनेशन के थ्रू पी आर तथा वक्परमिट प्राप्ट कर सकते हैं बिजनस इनवेशन, इन्वेस्टमेंट और अंट्रप्रेनियो स्ट्रीम वीजर्स, सबक्लास 888 और 188, जिसके द्वारा आप किसी व्यवसाय में इन्वेस्ट करके या फिर किसी इनोवेटिव आइडिया, यो कि ऑस्ट्रेलिया को एकनॉमिकली तथा सोशली हेल्प कर सके क द्वारा पी आर तथा वक्परमिट प्राप्त कर सकते हैं. कुछ स्पेसिफिक टागेटेट सेक्टर्स के लिए ग्लोबल टालेंट विजा और सबक्लास 476 स्किल्ड रेकिगनाइजड ग्राजुएट विजा एक अन्य विकल्प है. इन में से ज्यादा तर वीजा, आप्लि NIC के प्रोफाइल के लिए कौन से विजा सबक्लास से खुले हैं? तो आप दिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर क्लिक करें. आप Financial Brokers NIC के लिए PR फाइलिंग पर बनी हमारी डेरिकेटेड विडियो भी देख सकते हैं, जिसका टाइटल Australian Permanent Residency and Work Visa Filing Process for Financial Brokers NIC है. इस सी प्रचा करने वाली अगली बात आस्ट्रेलिया में Study और सेटल होने के लिए उपलब्द वीजा विकल्प और वीजा सब काटेगरीज हैं. तो आएए इसकी एक संक्षिप ज़लग देखते हैं. अगर आप एक स्टूडेंट हैं और Financial Brokers NIC बनना चाहते हैं तो आस्ट्रेलिय पढ़ाई और सेटल होने के लिए दुनिया के सबसे पसंदीदा जगहों में से एक हो सकता है. एक स्टूडेंट सब क्लास 500 के तहट अपना Study विजा फाइल कर सकता है. हर स्टूडेंट को पढ़ाई के दौरान काम करने का अधिकार मिलता है और सब क्लास 485 के तहट पढ़ा हर जानकारी पाने के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर क्लिक करके Expert Advice ले सकते हैं. इस वीडियो के लिए हमारी टीम ने अलग-अलग authentic sources से जानकारी को एकठा करने और verify करने में कड़ी मेहनत की है. अगर अब तक क वीडियो और जानकारी आपको पसंद आई है और भविश्य में भी इसी तरह के प्रयासों को जारी रखने के लिए आप हमारी टीम को appreciate या प्रेरित करना चाहते हैं तो कृपिया हमारे चैनल को subscribe करें और bell icon को दबाएं. साथ ही इस वीडियो को like करें और अपने दोस्तों के साथ सरूर शेयर करें. अगर आपको immigration से संबंधित किसी और जानकारी या मदद की जरूरत है या फिर आप अपने विदेश जाने के सपने के लिए किसी भी तरह की पूछताच करना चाहते हैं, तो आप हमारी registered migration consultants की team के साथ एक expert counseling session ले सकते हैं. हमारे माहर consultants आपकी profile के बार पूड़ी हकीकत और आंकडों के साथ हर सच्चाई बताएंगे. सो, अगर आप तरसली से अपने immigration की opportunities के बारे में जानना चाहते हैं, तो अभी description में दिये गए booking link पर क्लिक करें, और अपना expert session reserve करें. हम अपने दुनिया भर के दर्शकों के लिए सभी तरह की immigration की सेवाओं क के साथ उन्हे one-stop online platform देते हैं. आप हमारे immigration में माहर टीम के जरिये online counseling session, migration skills assessment की application filing और सभी तरह के visa processing में मदद पा सकते हैं. हम Australia में companies को विदेशी manpower hire करने तथा work और दूसरे visas की filing वर अन्य संबंधित activities में भी मदद करते हैं. इसलिए अगर आप Australia में अपनी company चला रही हैं, तो हम आपकी company के लिए best suitable employees धूंडने में आपकी मदद कर सकते हैं. अगर आप अपने skill assessment और immigration के लिए अपनी eligibility की assessment खुद से करना चाहते हैं, तो description में दिए link पर click करें और अपनी self assessment खुद चेक करने के लिए हमारी app भी download करें. अपनी profile के बारे में और जानकारी के लिए हमा दुनिया भर की immigration की ताजा और सची जानकारी जानने के लिए bell icon को भी जरूर दबाएं ताकि आपको हर नए वीडियो का notification सबसे पहले मिले. हमें आशा है कि इस वीडियो से आपको Australia में आपके career की opportunities के बारे में detailed जानकारी मिली होगी. इस वीडियो को देखने के लिए धन्य और जल्द ही हम एक नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे.